कांग्रेस विधानमंडल दल की नेता आराधना मिश्रा जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। मैम, आज जो है वो बजट पर चर्चा हुई, क्या लगता है आपको कि बजट किस तरह का, क्योंकि सरकार के लोग कह रहे हैं कि इससे UTTAR PRADESH का बहुत विकास होने वाला है।
देखिए, एक लहीम सहीम छः लाख करोड़ का बजट जो सरकार ने कहा था कि ये सबसे बड़ा बजट प्रदेश का है, जो हमारा मूल बजट लेकर आई मार्च में, आज मार्च से लेकर के दिसंबर आ गया, छः महीने में, छः महीने से भी ज़्यादा का समय बीत गया, सरकार केवल पैंतीस प्रतिशत बजट का हिस्सा अभी तक खर्च कर पाई मूल बजट का, जिसमें जो सबसे दुखद बात यह कि जो महत्वपूर्ण विभाग थे, जैसे समाज कल्याण था, महिला कल्याण है और इस तरह के जो विभाग थे, यहाँ तक कि पीडब्ल्यूडी विभाग जो, जो मूल है हमारे डेवलपमेंट का, इन विभागों में शिक्षा और स्वास्थ्य जैसे विभागों में पैंतीस प्रतिशत से भी कम पैसा खर्च हुआ। तो जब आप पैसा खर्च नहीं कर पाए जो मूल बजट का था, तो आपको सप्लीमेंट्री लाने की आवश्यकता क्या थी? पहला सवाल। दूसरा ये है कि सप्लीमेंट्री को अगर आप पढ़िए तो जो फोकस है वो तीन चीज़ों पे है। इन्वेस्टर समिट, अगर इन्वेस्टर समिट की बात करें तो आप पहले भी दो हज़ार अठारह से लेकर के दो हज़ार बाईस के बीच में आपने चार इन्वेस्टर समिट और ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी और दुनिया भर की चीज़ें की और करोड़ों रुपए उसमें सर, जनता के व्यय हुए, रेड कारपेट बिछा के आपने इन्वेस्टर्स को उसमें उनका स्वागत किया। पर जानना हम ये चाहते हैं कि आखिर उस इन्वेस्टर समिट से कितनी फैक्ट्रियां खुली प्रदेश में, कितने नौजवानों को रोजगार मिला। अगर आप कहते हैं कि इन्वेस्टमेंट हुआ, आपने चार दशमलव आठ दो का इन्वेस्टमेंट बताया कि हुआ, तो इन्वेस्टमेंट धरातल पे क्यों नहीं दिखाई दे रहा है? अगर है तो ये जो बेरोजगार नौजवान नौकरी के लिए सड़क पे भटक रहे हैं, जो लाठियां खा रहे हैं, ये क्यों? इनको नौकरी मिल जानी चाहिए थी। तो श्वेत पत्र जारी करें, मैंने इसकी मांग की है जो इन्वेस्टर समिट हुए हैं। वरना ये जो अभी जा रहे हैं फिर घूमने फिरने के लिए, ये पर्यटन के लिए, बिल्कुल निवेश के लिए अगर सरकार कोई भी कदम उठाती है तो हम सब उसके साथ हैं। पर जब आप पहले पाँच साल में जो आपने पैसा खर्च किया उसका कोई उपलब्धि नहीं है, तो इसकी कोई आप गारंटी बताइए कि जब आप घूमने जा रहे हैं इसकी कोई गारंटी है कि आप इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे?
तो सैर और तफरीह के लिए जा रहे हैं क्या यहाँ के बजट से?
देखिए, तो स्पष्ट है, इसके पहले भी जो पैसा खर्च हुआ वो किस में खर्च हुआ? तो ये जो जा रहे हैं इसकी क्या गारंटी है कि इन्वेस्टमेंट लेकर के आएंगे? और आपको एक, एक बड़ी गंभीर बात समझ लीजिए, छह सौ करोड़ जो है लगभग जो है वो एडवर्टाइजिंग के लिए रखा गया है, और जिसमें से चार साढ़े चार सौ करोड़ केवल विज्ञापन के लिए।
तो सरकार की तो मंशा एकदम स्पष्ट है। पिछले पिछले एक ही ऐसा विभाग है जिसमें सतहत्तर प्रतिशत खर्च किया सरकार ने पिछले छः महीने में। वो मालूम है कौन सा विभाग है? वो है आपका इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट। मतलब सरकार ने विज्ञापन पर जो धन आवंटित किया था मूल बजट में, उसका सतहत्तर प्रतिशत खर्च कर चुकी है सरकार। तो फोकस समझ में आता है ना सरकार का कहाँ है कि जो डेवलपमेंट के काम थे वो विभागों में पैसा नहीं खर्च हो पाया और प्रचार प्रसार में सतहत्तर प्रतिशत व्यय हो गया।
एक सवाल ये था कि आज जीएसटी का मुद्दा उठाया कि विधायक निधि पे जीएसटी जो है वो नहीं लगनी चाहिए या लगनी चाहिए, इनसे लेकर ये किस तरह का बात थी और क्या मुद्दा था ये?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी ने हम सब लोगों की मांग पर, जिसमें प्रमुखता से इस मांग को मैंने उठाया था पिछले सदन में, कि विधायक निधि जो तीन करोड़ थी उसको पाँच करोड़ कर दिया जाए, और हो भी गई थी। तो पाँच करोड़ की घोषणा तो कर दी थी, पर सप्लीमेंट्री बजट में हमें उम्मीद थी, क्योंकि दो ही किश्त अभी तक आई है, अभी उसका प्रोविजन नहीं किया गया था पाँच करोड़ का। तो हमने ये मांग की कि उसका प्रोविजन सप्लीमेंट्री में होना चाहिए अगर मुख्यमंत्री ने घोषणा की है, जिस पे आश्वस्त किया माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी ने माननीय मुख्यमंत्री जी की उपस्थिति में कि वो पाँच करोड़ जो मुख्यमंत्री जी ने कहा है वो मिलेगी। हमारी दूसरी सबसे बड़ी समस्या जो विधायक निधि, देखिए विधायक निधि ही अकेला ऐसा ऐसी निधि है जिस जो किसी भी विधायक को अपने क्षेत्र में विकास कार्य के लिए खर्च करनी होती है, और लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट जो विधायक निधि है वो वो कंस्ट्रक्शन के काम हो, चाहे रोड का कंस्ट्रक्शन हो, चाहे विद्यालय में कक्ष हो, या इस तरह के काम में खर्च होती है। अगर उस पर जीएसटी लगेगी, पहले बारह परसेंट थी, अब अट्ठारह परसेंट हो गई, इसका मतलब है कि पाँच करोड़ में से नब्बे लाख रुपए तो जीएसटी में कट जाएगा हमारा, और वो कट करके जो कॉन्ट्रैक्टर होगा उसको मिलेगा, रिफंड होगा जब होगा तब होगा। तो हमारा तो हमें मिलेगा कितना, चार लाख, चार करोड़ दस लाख रुपए। पर जनता ने क्योंकि उसकी अपेक्षा तो यही रहेगी कि वो पाँच करोड़ का हिसाब हमें जनता को देना पड़ेगा। तो हम लोगों की मांग थी कि पाँच करोड़ प्लस जीएसटी, इस पे सरकार आप संस्तुति दे दे, ताकि जो जीएसटी का पैसा है वो जो है वो अतिरिक्त हो पाँच करोड़ के, और वो सरकार के पास चला, जीएसटी तो देनी है, तो इसका प्रावधान होना चाहिए, वरना ये हमारी जो धनराशि है ये घट करके चार करोड़ हो जाएगी।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना आराधना जी को, आ, उन्होंने जो विधायक निधि है उस पर जीएसटी का पैसा अलग से बढ़ाने की मांग की और साथ ही साथ उन्होंने जो ये बजट आया है उस पर भी निशाना साधा। कैमरामैन श्रवण कुमार के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।